मैंने कहा फूलों से हंसो तो वो खिलखिला के हंस दिए। बाहों में चले
1970 और 80 के ज़माने की एक ऐसी अदाकारा जिन्होंने अपने दमदार एक्टिंग के दम पर पूरे भारत में एक सम्मानीय स्थान बनाया और बहुत कम समय में एक मेगा स्टार बन गईं।
सजन बिंदिया ले लेगी तेरी निंदिया।
एक ऐसी अभिनेत्री जिन्होंने अपने अभिनय करियर के दौरान 10 फिल्मफेयर पुरस्कार जीते और अभिनय के अलावा राजनीति में भी अपनी पहचान बनाई।
जाने जा ढूंढता फिर रहा।
और एक ऐसी माँ जिन्होंने अपनी छोटी सी बेटी के कहने पर अपने शानदार अभिनय करियर को पल में त्याग दिया।
ये जीवन है, इस जीवन का।
लेकिन क्या आपको पता है, अपने समय की इस सुपरस्टार एक्ट्रेस ने एक स्ट्रगलिंग एक्टर से शादी रचाई थी और आज इनके पति सदी के महानायक कहे जाते हैं।
रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं, नाम है शहंशाह।
और क्या आप जानते हैं कि इनके पति का कई एक्ट्रेसेस के साथ अफेयर होने की बात जानते हुए भी इन्होंने कभी अपने पति का साथ नहीं छोड़ा और इसके पीछे एक बड़ी वजह बताई।
तुम तोड़ो पिया मैं ना ही तोड़ूं रे।
और क्या आप यकीन करेंगे कि इस अदाकारा ने अपने समय के सुपरस्टार राजेश खन्ना को भी फटकार लगा दी थी और रेखा जैसी स्टार अभिनेत्री को थप्पड़ जड़ दिया था।
नहीं नहीं अभी नहीं, अभी करो इंतजार।
आगे बताएंगे इस ज़हीन अदाकारा की ज़िंदगी के और भी अनसुने किस्से। आप देखते रहिए बॉलीवुड के रोचक किस्से वेदिका के साथ।
चक्कू छुरियां तेज करा लो, चक्कू छुरियां।
हिंदी सिनेमा की दमदार अभिनेत्री के रूप में जाने जाने वाली इस अदाकारा के अभिनय करियर की मिसाल दी जाती है। इन्हें 70 और 80 के दशक में कई फिल्मों में यादगार रोल निभाने के लिए याद किया जाता है।
बोले रे पपी हरा पपी हरा बोले रे।
चाहे वो अभिनय हो, परिवार या फिर राजनीति, ये हर क्षेत्र में सफल रहीं।
लुटे कोई मन का नगर बन के मेरा साथी।
जिस अदाकारा के जीवन के पन्ने आज हम पलटेंगे उनका नाम है jaya bhaduri, जो अब jaya bachchan के नाम से जानी जाती हैं।
बीती ना बिताई रहना, बिरहा की जाए रहना।
jaya bhaduri का जन्म 9 अप्रैल 1948 में जबलपुर में हुआ था। इनके पिता तरुण कुमार भादुड़ी उस वक्त के प्रसिद्ध पत्रकार, लेखक और कवि थे। इनकी मां का नाम इंदिरा था। jaya bhaduri की स्कूलिंग भोपाल से हुई थी। इसके अलावा अपनी पढ़ाई के दौरान जया को 1966 में रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन में best India NCC cadet award भी मिला था।
एक महीने के लिए नो फिल्म्स, नो स्टार्स, दिन रात लिखाई और पढ़ाई।
jaya bhaduri ने पहली बार 15 साल की उम्र में डायरेक्टर सत्यजीत रे की बंगाली फिल्म महानगर में अभिनय किया, जो कि 1963 में रिलीज़ हुई थी। सत्यजीत रे के साथ अपने एक्सपीरियंस से इंस्पायर्ड होकर उन्होंने एक्टिंग में करियर बनाने का निर्णय लिया। वो पुणे के भारतीय फिल्म और टेलीविज़न संस्थान FTII में शामिल हो गईं।
अब तो है तुमसे हर खुशी अपनी।
एक कलाकार की बेटी में अभिनय की इतनी लालसा थी कि अपनी मेहनत के बल पर इन्होंने गोल्ड मेडल के साथ अपना एक्टिंग कोर्स पूरा किया।
नदिया किनारे हेराए आई कंगना।
FTII के ही दौरान एक प्रोग्राम में मशहूर डायरेक्टर ऋषिकेश मुखर्जी की नज़र jaya bhaduri पर पड़ी। वो उनकी एक्टिंग स्किल्स से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने अपनी फिल्म गुड्डी में जया को कास्ट किया।
जाऊं तो कहाँ जाऊं, सब कुछ यही।
1971 में आई इस फिल्म में जया ने फिल्म स्टार धर्मेंद्र के लिए अट्रैक्टेड एक स्कूल लड़की की भूमिका निभाई थी। अपनी पहली ही फिल्म में फिल्म फेयर बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नॉमिनेट हो जाना jaya bhaduri जैसी एक्टिंग लेजेंड के ही बस की बात थी। ये फिल्म इतनी बड़ी हिट साबित हुई कि बाद में उस फिल्म का तमिल में कमल हासन और जयचित्रा के साथ रीमेक किया गया।
चुपके चुपके चल रही पुरवैया।
इसके बाद तो जैसे जया के पास फिल्मों की लाइन लग गई। अपने शुरुआती कैरियर में ही जया ने बहुत डाइवर्सिफाइड रोल्स किए, जैसे 1972 में आई जवानी दीवानी में उन्होंने ग्लैमरस भूमिका निभाई, तो वहीं 1973 में अनामिका में एक भूलने की बीमारी वाली लड़की का एक ऐसा रोल किया जिसमें उनका किरदार थोड़ा नकारात्मक भी था।
देवेंद्र की अभी शादी भी नहीं हुई।
झूठ। मेरी उनके साथ शादी हुई है, मैं उनकी पत्नी हूँ।
नहीं बेटी, तुम भूल रही हो, जरा अच्छी तरह याद करो।
ये ठीक है कि मुझे कुछ याद नहीं है, लेकिन मैं अच्छी तरह जानती हूँ मैं इस घर की बहू हूँ।
1972 ऐसा साल था जिसमें jaya bhaduri की 11 फिल्में रिलीज़ हुई थीं, जिसमें मुख्य रूप से पिया का घर, परिचय, कोशिश, शोर जैसी फिल्में शामिल थीं। इन सुपरहिट फिल्मों ने जया को सुपरस्टार का दर्जा दिला दिया।
उन्होंने पहली बार अमिताभ बच्चन के साथ 1972 में आई बंसी बिरजू में अभिनय किया। उसके बाद उसी साल BR इशारा की एक नज़र में भी काम किया। जब अमिताभ बच्चन को कई फ्लॉप फिल्मों का सामना करना पड़ा, उस वक्त की ज़्यादातर लीड एक्ट्रेसेस ने सलीम जावेद की स्टोरी वाली जंजीर में उनके साथ काम करने से मना कर दिया, तो jaya bhaduri इसमें काम करने के लिए तैयार हो गई। इसका एक कारण ये भी था कि एक बार जया ने अमिताभ को FTII में देखा था और पहली ही नज़र में अमिताभ के व्यक्तित्व ने जया का ध्यान खींचा था। खैर, जया के साथ इस बार अमिताभ की किस्मत पलटी और जंजीर सुपरहिट साबित हुई।
दीवाने हैं दीवानों को ना घर चाहिए ना दर चाहिए।
इसके बाद एक जोड़ी के रूप में उनकी सभी फिल्में बहुत हिट रहीं। इन फिल्मों की लिस्ट में कुछ नाम हैं: 1973 में आई अभिमान, 1975 में आई चुपके चुपके, मिली और मेगा हिट शोले। jaya bhaduri से रिलेटेड एक दिलचस्प वाकया उस जमाने में कुछ मैगजीन्स की सुर्खियों में छपा था। माना जाता है कि उस वक्त के सुपरस्टार राजेश खन्ना को जया का अमिताभ के साथ मिलना जुलना पसंद नहीं था। उस वक्त सिनेमा जगत में ऐसी चर्चा थी कि बावर्ची के सेट पर अमिताभ अक्सर जया से मिलने जाते थे और राजेश उन्हें नज़रअंदाज कर देते।
सुना है इस घर में एक बावर्ची की जरूरत है। सुना है इस घर में खाना पकाने वाले की जरूरत है।
उन्होंने जया को अमिताभ बच्चन से मिलने के बारे में कई बार आगाह भी किया था। इस बात पर एक बार जया को बहुत गुस्सा आ गया और उन्होंने राजेश खन्ना को खूब खरी खोटी सुनाते हुए कहा कि आप जिस स्ट्रगलिंग लड़के से न मिलने की सलाह दे रहे हैं वो एक दिन आपसे भी बड़ा सुपरस्टार बनेगा। और नियति ने ये बात सच कर दिखाया।
विकी मेरा दोस्त है, लेकिन आजकल कट्टी चल रही है। अच्छा वो आगे बेचारा बहुत अकेला है। Will you please shut up and get out?
Amitabh और जया के मन में एक दूसरे के लिए पहली मुलाकात से ही आकर्षण तो था ही, तो करीबियां भी बढ़ने लगीं। इसके बाद मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया। इसी दौरान फिल्म जंजीर को ज़बरदस्त सफलता मिली। अमिताभ, जया और इनके दोस्त इसका जश्न देश के बाहर जाकर लंदन में मनाना चाहते थे, लेकिन अमिताभ के माता पिता ने लंदन यात्रा के उनके प्लान को यह कहते हुए खारिज कर दिया कि किसी लड़की के साथ तब तक बाहर नहीं जा सकते जब तक उससे शादी नहीं कर लेते। अमिताभ ने अपने प्रेम जीवन में सबसे बड़ा कदम उठाया और jaya bhaduri को शादी के लिए प्रपोज किया और उन्होंने तुरंत हाँ कर दिया। अमिताभ ने उनके माता पिता से उनकी स्वीकृति के लिए संपर्क किया और उन्होंने भी हामी भर दी। 3 जून 1973 को जया और अमिताभ परिणय सूत्र में बंध गए और फिर दोनों लंदन के लिए रवाना हो गए। शादी सादगीपूर्ण तरीके से हुई थी, जिसमें केवल कुछ फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स ही शामिल हुए थे। शादी के बाद jaya bhaduri jaya bachchan बन गईं।
अब तो है तुमसे हर खुशी अपनी।
jaya bachchan ने सिल्वर स्क्रीन पर कई फिल्मों में एक समझदार और सुलझी हुई औरत का किरदार निभाया है और वो असल ज़िंदगी में भी एक सफल गृहिणी और समझदार पत्नी रही हैं। एक समय था जब जया के पति अमिताभ और उस वक्त की सबसे हॉट अदाकारा परवीन बॉबी ने एक साथ कई फिल्मों में काम किया था। दोनों की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री को भी खूब पसंद किया जाता था। इसी के साथ दोनों का रोमांस ऑफ कैमरा भी शुरू होने लगा। एक इंटरव्यू में परवीन ने अमिताभ की तारीफों के पुल बांधते हुए कहा था कि वो अपने ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा इम्प्रेस अमिताभ से हुई थीं। धीरे धीरे इन दोनों के अफेयर की भनक जया को भी हुई। जानकार बताते हैं कि जया ने बड़े धैर्य से अपने पति से इस मुद्दे पर बात की और नतीजा ये हुआ कि अमिताभ ने परवीन से किनारा कर लिया। हालांकि इतना सब होने के बाद भी jaya bachchan ने पब्लिकली इस मुद्दे पर कभी कोई कमेंट नहीं किया। उन्हें मालूम था कि घर को कैसे संभालना है।
जो तुम तोड़ो पिया मैं ना ही तोड़ूं रे।
आइए अब बात करते हैं jaya bhaduri के दाम्पत्य जीवन के सबसे कड़वे अनुभव की, और वो है उनके पति अमिताभ बच्चन का एक्ट्रेस रेखा संग एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। ये अफेयर आज भी बॉलीवुड के सबसे चर्चित मामलों में से एक है। अमिताभ और रेखा के अफेयर की कहानी 1976 में फिल्म दो अनजाने के सेट पर शुरू हुई, जब अमिताभ पहले से ही शादीशुदा थे। अपने गुपचुप रिश्ते के शुरुआती दिनों में दोनों एक बंगले में मिलते थे जो रेखा के दोस्त का था।
परदेसिया ये सच है पिया, सब कहते हैं मैंने तुझको दिल दे।
पहले तो अमिताभ और रेखा के इस अफेयर के बारे में किसी को नहीं पता था, लेकिन धीरे धीरे ये बात जंगल की आग की तरह पूरे इंडस्ट्री में फैल गई। आपको जानकर हैरानी होगी कि इतनी शांत और गंभीर दिखने वाली जया ने एक फिल्म के सेट पर जाकर रेखा को थप्पड़ मार दिया था। दरअसल हुआ ये था कि फिल्म प्रोड्यूसर टीटो टोनी अपनी फिल्म राम बलराम में अमिताभ बच्चन और रेखा को कास्ट करने वाले थे। jaya bachchan को इनके अफेयर के बारे में पता चल चुका था, इसलिए वो इससे खुश नहीं थीं। उन्होंने अमिताभ बच्चन के साथ फिल्म के लिए जीनत अमान को कास्ट करने के लिए प्रोड्यूसर को सिफारिश की। हालांकि जब रेखा को रिप्लेस किए जाने के बारे में पता चला तो वो सीधे फिल्म के डायरेक्टर विजय आनंद के पास चली गईं। उस वक्त रेखा सबसे ज़्यादा डिमांड वाली एक्ट्रेस थीं और इसलिए जब रेखा जैसी स्टार ने किसी डायरेक्टर से काम के लिए अप्रोच किया तो वो मना नहीं कर पाए। इस बात को लेकर jaya bachchan जाहिर तौर पर बहुत गुस्से में थीं और उन्होंने बिग बी को फिल्म को मना करने के लिए समझाने की कोशिश की, लेकिन वो भी नहीं माने। अब तो जया का गुस्सा सातवें आसमान पर था। एक दिन अचानक वो सेट पर पहुंच गईं। उन्होंने रेखा और अमिताभ बच्चन को अकेले में बात करते देखा। वो अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाईं और रेखा को थप्पड़ मार दिया। फिल्म की पूरी कास्ट और क्रू ये देखकर चौंक गए। तब के कुछ अखबारों में खबर छपी थी कि इस घटना के बाद jaya bachchan ने रेखा को डिनर पर घर पर बुलाया और खुलकर कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए वो अपने पति को कभी नहीं छोड़ेंगी।
अमित मेरे पति हैं, मेरा धर्म है, वो मेरा प्यार है।
और इसी तरह जया ने आखिरी दम तक अपना वादा निभाया।
तेरे मेरे मिलन की ये रैना।
आपको ये भी बताते चलें कि जया, अमिताभ और रेखा ने फिल्म सिलसिला में साथ काम किया और माना जाता है कि ये फिल्म इनके रियल लाइफ लव ट्रायंगल पर आधारित थी। साल 1981 में दिग्गज फिल्म निर्माता और इन तीनों कलाकारों के प्रिय मित्र यश चोपड़ा ने अमिताभ के डूबते करियर को बचाने की पेशकश की और उन्हें एक लव ट्रायंगल सिलसिला की स्क्रिप्ट सुनाई। कहानी में ट्विस्ट ये था कि वो चाहते थे कि अमिताभ, उनकी पत्नी जया और उनकी प्रेमिका रेखा फिल्म में साथ काम करें। जया ने पहले तो चोपड़ा को मना कर दिया, लेकिन बाद में अपने पति और उनकी प्रेमिका के साथ फिल्म सिलसिला में काम करने के लिए तैयार हो गई। अब आप सोच रहे होंगे कि उनका मन क्यों बदल गया। इसका कारण था सिलसिला की कहानी का अंत, जहां पति आखिरकार अपनी पत्नी के पास वापस आ जाता है। अफेयर के बाद एक आदमी का अपनी पत्नी के पास वापस आने का ये विचार जया को पसंद आया और उन्होंने फिल्म साइन कर ली और ये फिल्म काफ़ी बड़ी हिट साबित हुई। jaya bachchan की फिल्मों से दूरी बना लेने के पीछे भी एक बहुत इमोशनल घटना थी जो बहुत कम लोगों को पता है। दरअसल उनकी बेटी श्वेता का जन्म साल 1974 में हुआ, जब जया और अमिताभ फिल्म शोले में साथ काम कर रहे थे। जब इनकी बेटी थोड़ी बड़ी हुई तब एक दिन उस मासूम बच्ची ने अपने माँ से सवाल किया कि वो रोज़ उन्हें छोड़कर क्यों जाती हैं। मासूम बच्ची के ये शब्द उनके दिल में घर कर गए और उसके बाद उन्होंने फिल्मों से संन्यास लेकर अपने बच्चों की परवरिश पर ध्यान केंद्रित किया। जया और अमिताभ बच्चन के दो बच्चे हैं। बड़ी बेटी श्वेता बच्चन जो एक एंटरप्रेन्योर हैं और उनकी शादी बॉलीवुड के मशहूर कपूर परिवार के निखिल नंदा से हुई है। और छोटे बेटे अभिषेक बच्चन हैं जो कि अपने माँ बाप के नक्शे कदम पर चलते हुए फिल्मों में एक्टर बने। इनका करियर इनके पेरेंट्स जैसा सक्सेसफुल तो नहीं रहा, पर उन्होंने कुछ अच्छी और सफल फिल्में दी हैं। jaya bachchan की बहू बनी विश्व सुंदरी और मशहूर एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय बच्चन। jaya bachchan के 3 नाती पोते भी हैं और इनके हंसते खेलते परिवार की तस्वीरें अक्सर सोशल मीडिया पर छाई रहती हैं। jaya bachchan 17 साल के अंतराल के बाद 1998 में नक्सली आंदोलन के मुद्दे पर गोविंद निहलानी की एक फिल्म 1084 की मां के साथ अभिनय में लौट आईं। साल 2000 में उन्होंने फिजा में अभिनय किया, जिसके लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिला। 2001 में उन्होंने अपने पति के साथ करण जौहर की फैमिली ड्रामा मूवी कभी खुशी कभी गम में भी अभिनय किया। इसके बाद उन्होंने जौहर की रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा कल हो ना हो में भी अभिनय किया, जिसमें प्रीति जिंटा की मां की भूमिका निभाई।
दोनों फिल्मों ने उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का फिल्मफेयर पुरस्कार भी दिलाया। उन्होंने अपने बेटे अभिषेक के साथ लागा चुनरी में दाग और द्रोण में भी अभिनय किया। jaya bachchan साल 2011 में विक्टर बैनर्जी और हुमायूं फरीदी के साथ बांग्लादेशी फिल्म मेहरजान में नजर आईं। ये फिल्म 1971 के बांग्लादेश अत्याचारों की पृष्ठभूमि में एक प्रेम कहानी पर आधारित थी। jaya bachchan अपने लंबे राजनीतिक करियर में भी काफ़ी चर्चा में रहीं और कई बार विरोध भी झेलना पड़ा। एक बार तो हिंदी भाषी होने के अपने बयान के कारण महाराष्ट्र में काफ़ी विरोध झेलना पड़ा।
You are not interested in the narcotics.
की है। आप मत बोलिए, मेरा मौका है बोलने का। आप क्यों बोल रहे हैं?
Please, please.
मेरा मौका है बोलने का।
आपका मौका है बोलने का नारकोटिक्स बिल पर।
हमारे पास इतने बड़े बड़े मुद्दे हैं डिस्कस करने के लिए, और मगर हम लोगों ने 3-4 घंटे दिए क्लेरिकल एरर डिस्कस करने के लिए। What is going on? What is going on?
विवाद इतना बढ़ गया था कि अमिताभ बच्चन को सबके सामने आके इनके बिहाफ पर माफ़ी मांगनी पड़ी थी। इस तरह तमाम उतार चढ़ाव को बड़े गंभीरता से पार करते हुए jaya bachchan ने फिल्मों की तरह ही असल जिंदगी में भी बहुत सफल किरदार निभाए। हम अपनी पूरी टीम की तरफ से जया जी की लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य के लिए कामना करते हैं। आज के लिए इतना ही। आगे आने वाले एपिसोड्स में हम आपको कई और कलाकारों के अनसुने अनजाने पहलुओं से रूबरू कराते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।